Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप dhan एप्लीकेशन का custom strategy builder ये फीचर commodity सेगमेंट के लिए किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत सारे लोग इक्विटी में ट्रेडिंग करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं, और जो लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं वो इंडाइसेस और स्टॉक ऑप्शंस में ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा करने की मतलब कोशिश करते हैं, और उसके लिए उनको custom strategy builder कैसे यूज़ करना है इसके बारे में ऑलरेडी हमने वीडियो बनाया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन सेम फीचर आप commodity सेगमेंट में किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो ताकि आप commodity की ट्रेडिंग काफ़ी अच्छी तरीके से कर सके, इसके बारे में आज का वीडियो होने वाला है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले dhan का ऑप्शन ट्रेडिंग का जो प्लेटफॉर्म है वो आपको ओपन करना है। जैसे ही आप इसे ओपन करते हो आपको स्ट्रेटजीज के अंदर चला जाना है। स्ट्रेटजीज में आपको यहाँ पे बिल्डर का ऑप्शन दिखाई देगा। अब ये बिल्डर के ऑप्शन में आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी ये सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। अब commodity का सेगमेंट कहाँ पे है तो वो आपको यहाँ पे सर्च ऑप्शन में जाके सर्च करना पड़ेगा। जैसे मुझे क्रूड ऑयल में ट्रेड करना है तो क्रूड ऑयल मैंने जैसे ही सर्च कर दिया तो क्रूड ऑयल का फ्यूचर मेरे सामने ओपन हो जाता है। अब क्रूड ऑयल दो तरीके से ट्रेड होता है। क्रूड ऑयल आपका 100 बैरल वाला भी ट्रेड होता है और 10 बैरल वाला भी ट्रेड होता है, उसको क्रूड ऑयल मिनी कहते हैं। तो वो आप दोनों तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। क्रूड ऑयल ट्रेड करने के लिए उसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे क्रूड ऑयल की करंट सिचुएशन क्या चल रही है, लाइव मार्केट में क्या सिचुएशन है वो आपको दिखाई देगा और एक बनी बनाई Strategy आपको यहाँ पे मिल जाएगी उनकी। अगर आप Strategy बनाना नहीं जानते हैं तो आप फास्ट क्रिएट में जाके इनकी जो स्ट्रेटजीज है जो फास्ट क्रिएट बनाई गई है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ आपको व्यू जो है वो आपको आपका बता देना है। जैसे मेरा व्यू है नॉन डायरेक्शन का, मार्केट में कोई डायरेक्शन ही नहीं है तो मैं इनमें से कोई भी Strategy यूज़ कर सकता हूँ। जैसे मुझे शॉर्ट स्ट्रैंगल यूज़ करना है तो शॉर्ट स्ट्रैंगल के लिए कौन सा यहाँ पे कॉल मुझे बेचना है और कौन सा पुट यहाँ पे मुझे बेचना है इसकी जानकारी मिल जाती है। उसका प्रीमियम कितना है ये भी मुझे यहाँ पे पता चलता है। और इतना ही नहीं, एक ही क्लिक के ऊपर proceed to order execution click करके मैं ये ऑर्डर एग्जीक्यूट भी कर सकता हूँ। अब यहाँ पे मैं स्ट्राइक प्राइस अगर चेंज करना चाहूँ तो मुझे स्ट्राइक प्राइस चेंज करने का भी मौका मिल जाता है, जो कि हमने अभी कर दिया है। एक्सपायरी अगर चेंज करनी है तो तीन एक्सपायरीज मेरे सामने अवेलेबल है, इसमें कौन सी भी एक्सपायरी जिसमें मुझे ट्रेड करना है वो मैं सिलेक्ट कर सकता हूं। इसके अलावा इस पर्टिकुलर Strategy के अंदर कोई और लेग आपको ऐड करना है, यानी कि कोई और Strategy ऐड करनी है तो न्यू का ऑप्शन आपके लिए बहुत बढ़िया काम करेगा। न्यू के ऑप्शन में जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आप ऑप्शन चेन के ऊपर पहुंच जाते हो। यहाँ पे आपको कॉल्स देखने के लिए मिलेंगे, यहाँ पे पुट्स देखने के लिए मिलेंगे और जिस भी स्ट्राइक प्राइस का कॉल या पुट आपको उस पर्टिकुलर Strategy में ऐड करना है या आपकी खुद की Strategy बनानी है तो वो आप बना सकते हो। जैसे कि मुझे यहाँ पे एक एट द मनी का कॉल बाय करना है तो वो मैंने ऐड कर दिया एट द मनी का कॉल।
और एक एट द मनी का पुट भी मुझे बाय करना है तो वो भी मुझे यहाँ पे ऐड करना होगा। तो इस तरीके से मैंने क्या कर दिया, एक कॉल बाय के लिए ऐड कर दिया, एक कॉल पुट के लिए ऐड कर दिया है। अब ये कोई नई Strategy बन गई है, यानी कि मैंने खुद की Strategy एक बना दी है। अब इसका भी एग्जीक्यूशन मैं कर सकता हूँ। थोड़ा सा नीचे आने के बाद इस पर्टिकुलर Strategy में मुझे मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, मैक्सिमम लॉस कितना होगा, रिस्क रिवॉर्ड कितना होगा और ब्रेक इवन पॉइंट कहाँ पे है, इसकी डिटेल जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा इस पर्टिकुलर Strategy बनाने के लिए मुझे फाइनल मार्जिन कितना लगने वाला है, ओवरऑल मार्जिन कितना है और मुझे हेज बेनिफिट कितना मिलने वाला है, इसकी भी जानकारी मिल जाती है। तो ये सारी चीज़ें आप एनालाइज करके आपकी Strategy बना भी सकते हो और उसे एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। और पे ऑफ ग्राफ अगर आप देखना है तो आप इस तरीके से पे ऑफ ग्राफ भी इसका देख सकते हो। अब ये कोई सजेशन वाली Strategy नहीं है, जस्ट मैंने आपको करके दिखाया है कि आप Strategy किस तरीके से बना सकते हो। तो ये पे ऑफ ग्राफ जहां जहां भी आपको प्रॉफिट होगा वो यहाँ पे ग्रीन कलर में दिखाई देगा, जहां पे लॉस होगा वो आपको रेड कलर में दिखाई देगा। इतना ही नहीं, आपको अगर कौन से पर्टिकुलर कॉल में कितना प्रॉफिट हो रहा है इसका प्रॉफिट एंड लॉस टेबल भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर इसको सिमुलेट करना चाहते हो तो आप मोर में जाके एक्सपायरीज के आसपास, जैसे कि अभी जो एक्सपायरी है वो 23 डेज बाकी है, तो अगर मैं आगे जाता हूँ और मार्केट को बढ़ा देता हूँ, 7000 तक आपका क्रूड ऑयल पहुँच जाता है, तो आपकी सिचुएशन क्या होगी वो आपको यहाँ पे पता चलेगा। आप देख सकते हो कौन से कॉल में लॉस हो रहा है, कौन से पुट में प्रॉफिट हो रहा है और overall estimate profit and loss आपका कितना होने वाला है अगर आप 30 अप्रैल तक ये Strategy को होल्ड करते हो तो। तो ये सारी जानकारी आप एनालाइज कर सकते हो और उसके बाद एग्जीक्यूट कर सकते हो ट्रेड। आपको अगर चार्ट्स देखने हैं, जैसे कि क्रूड ऑयल की प्राइस क्या चल रही है और उस हिसाब से आपकी Strategy कहाँ पे ट्रेड कर रही है, इसका चार्ट आप देख सकते हो, या फिर जो आपने स्ट्राइक प्राइसेस सिलेक्ट की है उसका ओआई का डेटा आपको देखना है तो यहाँ पे आप ओआई का डेटा भी देख सकते हो और उससे भी एनालिसिस कर सकते हो। तो ये पूरा डिटेल आप देख सकते हो क्रूड ऑयल का। अगर आपको कोई और Commodity सर्च करनी है तो सर्च बटन में जाके आप आसानी से सर्च कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको Strategy बनानी नहीं आती है तो इनका प्री बिल्ड का फीचर भी आप यूज कर सकते हो, जिसके ऊपर क्लिक करते ही क्रूड ऑयल में जितनी भी इन्होंने इनकी तरफ से बनी बनाई Strategy आपको प्रोवाइड करी दी, लगभग 14 अलग-अलग स्ट्रैटेजीज आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। यहाँ पे भी आपको व्यू सेलेक्ट करना होता है, जैसे मेरा बुलिश व्यू है तो बुलिश व्यू में ये तीन स्ट्रैटेजीज मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। इसके अंदर जाके भी 10, 8 और 10 अलग-अलग प्रकार के स्ट्राइक प्राइजेस की Strategy मुझे देखने के लिए मिल जाती है। जैसे मुझे यहाँ पे कॉल रेशो स्प्रेड एग्जीक्यूट करना है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, यानी कि क्रूड ऑयल में, तो उसके लिए मुझे कौन सा कॉल सिलेक्ट करना पड़ेगा बाइंग के लिए और सेलिंग के लिए, उसकी डिटेल जानकारी मिल जाती है।
इसके अलावा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट मुझे कितना होगा, ब्रेक इवन पॉइंट क्या होगा और एग्जीक्यूट करना है तो डायरेक्टली यहाँ से एग्जीक्यूट में ट्रेड कर भी सकता हूँ। सी इन बिल्डर में जाके पूरी तरीके से मैं पे ऑफ ग्राफ वगैरह सारी चीज़ें देख सकता हूँ, जैसे कि इस पर्टिकुलर Strategy का पे ऑफ ग्राफ कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये आपके व्यू के हिसाब से आपका क्या डायरेक्शन है उसके हिसाब से पूरी डिटेल जानकारी आपको मिल जाती है और बनी बनाई स्ट्रैटेजीज आप commodity सेगमेंट में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर ये फीचर आप पहले से ही इस्तेमाल करते हो तो मुझे कमेंट में बता देना कि ये आपका एक्सपीरियंस कैसा है। अगर कोई डाउट है तो वो कमेंट में पूछ सकते हो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।